जीजा की घड साली ने हाथ की नस्काट करके सुसाइट की कोशिश घबराय स्वजनों ने कराया अस्पताल में भरती शिवपुरी चिले के दिहा थाना शेत्र के अंतरगात आने वाली जवाहर कॉलोनी की रहने वाली 21 वर्षे युप्ती ने गुरुबार की देड़ शाम अपने जीजा के घर करेरा कजबे में हाथ की नस्काट कर सुसाइट की कोशिश की युप्ती के इस कदम से जीजा के घर में हड़कंप मच गया घबराय स्वजनों ने तुरंत युप्ती को इलाज के लिए जिला स्पताल शेउपुरी में भरती कराया जहां डॉक्टरों द्वारा युप्ती का उपचार किया गया फिलाल युप्ती की हालत खत्रे से बाहर बताय जा रही है जानकारी के अनुसार जवार कॉलोनी के रहने वाली किस वड़शे युप्ती रेनू बाधम ने बताया कि वा अपने जीजा के घर करेरा बहन के बेटे का बर्थजे मनाने गई जहां जीजा के भाई गोलू हेमत और पूजा ने उसके साथ मार पीट और गाली गलोच की जिससे गुसे में आकर उसने चाकू से अपने हाथ की नस काट ली आपके घरवालों ने शिकाहित नहीं कि अबेटार में इसलिए काट लिया था आपके घरवालों ने शिकाहित नहीं कि यह आपने आपके घरवी काटा है करेराम काटा है इसी बात पर काटा के जी आजी के लिए भाई वेनों को गाली देते हैं आपको कि लड़के का बड़े ता बड़े में गए तो महारा दो निक्की तारिक को करें रपर्ट करके आई हैं तो कुई नहीं सुनवाई नहीं करें तो कल क्या हुआ है जो हाथ काटा तो इस पर गुश्ची में काटी कल भी कोई गटने करम गवा ना गाली गलों सब्सक्राइब इनके भाई के नाम उनके गोलू एमन पूजा पूजा इनकी बेहन है नहीं है बहु एंगे बहु है ज्सक्राइब, ज्सक्राइब